गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं सभी? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। So today is twenty second of August twenty twenty three और डे है आज ट्यूसडे। तो आज हम डिस्कस करेंगे, रिवीजन करेंगे डिवीज़न का। डिवाइड जो वो कैसे करते हैं, चाहे वो एक डिजिट वाला divisor हो, चाहे वो दो डिजिट वाला हो, चाहे वो तीन डिजिट वाला ही divisor क्यों ना हो, उसको जो वो थोड़ा सा देखेंगे। फिर दो क्वेश्चन जो वो मैं आपके लिए दूंगा, वो जो वो आपने करने हैं। आपके सिलेबस में जो वो डिवीज़न है तो डिवीज़न जो वो आपके एफ ए टू में भी देखने को मिलेंगे क्वेश्चन, तो आपको जो वो अच्छे से देखना है। डिवीज़न को वेरीफाई कैसे करते हैं वो भी देखिए। डिवीज़न में क्या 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 उसकी वोकेबलरी है वो भी जो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि जिससे हम डिवाइड करते हैं, जो छोटा नंबर होता है उसको हम divisor बोलते हैं, स्मॉल डी बोल सकते हैं इसको। और कैपिटल डी वो होता है जो डिवाइडेंट होता है या Dividend इसको बोला जा सकता है, ठीक है, जो बड़ा नंबर है उसको। और जो आंसर निकलता है, जो रिजल्ट आता है, वो जो हमारा quotient होता है, आपको पता है। और यहाँ पे आ, सब कुछ लिखा है। पहले तो इन क्वेश्चन को जो वो आपने कॉपी पर करें, फिर उसके बाद जो भी दो क्वेश्चन है और उनकी जो आपने प्रैक्टिस खुद करनी है वो आपने खुद ही करनी है। तो चलिए देखते हैं डिवीज़न जो वो आप कैसे करते हैं। डिवीज़न में जो वो दो नंबर आपको गिवन होते हैं, आपको बोला जाता है कि इस 408 को ना डिवाइड करो थ्री पार्ट में, थ्री इक्वल पार्ट में। और हो सकता है रिमाइंडर अगर कुछ आ जाए तो इसका मतलब वो थ्री इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं हो पाया। आप उसको डेसिमल में ले जा करके आगे सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल जो वो आप देखिए कि रिमाइंडर तक जो वो आपने इसको निकालना है। अगर कहीं रिमाइंडर जो वो जीरो आता है डिवीजन में, तो आप बोलिए कि ये जो वो एग्जैक्टली डिविजिबल है। एग्जैक्टली का मतलब है कि 408 के आपने थ्री इक्वल पार्ट वो कर दिए हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए जब मैं 15 को ना थ्री से डिवाइड कर रहा हूँ तो आपको पता है फाइव आ जाएगा। तो फाइव जो वो वन थर्ड ऑफ फिफ्टीन है, मतलब कि तीसरा पार्ट है फाइव, ठीक है। और इक्वल पार्ट फाइव फाइव होंगे, जैसे five three three five five को प्लस करूंगा तो आपको पता है फिफ्टीन मिल जाएगा। तो इस केस में जब वो रिमाइंडर जीरो आएगा तो इसका मतलब है आपने थर्ड जो वो पार्ट जो वो निकाल दिया है। तो इसका मतलब सीधा सा ए होता है डिवीजन का मतलब। जैसे आपको आपके पास मान लेते हैं कि टेन रुपीज़ हैं, ठीक है, आपने दो आपके दो बच्चे हैं, दो चिल्ड्रन हैं आपके, तीन मान लेते हैं, नहीं तीन नहीं, चार मान लेते हैं, ठीक है, चार जो वो आपके पास चिल्ड्रन है, मतलब चार आपके बच्चे हैं, तो चार बच्चों को आपने ना टेन रुपीज़ को डिवाइड करना है। तो आपको बताया कि पाँच रुपीज़ पाँच पाँच देंगे दो दो को, तो जो वो हाफ हाफ हो जाएगा। Ten is the five is the half of ten. तो अगर मैं फाइव का भी हाफ कर दूं तो एक एक का जो वो एक एक को जो वो मिल सकता है। तो फाइव का हाफ जो वो टू पॉइंट फाइव होता है, जिसको हम ढाई बोल देते हैं, टू पॉइंट फाइव, ठीक है, टू पॉइंट फाइव बोल दो या टू एंड हाफ बोल दो, बात एक ही है। टू एंड हाफ को कैसे लिखेंगे? टू एंड हाफ को ऐसे लिख देंगे, टू एंड हाफ, या इसको ऐसे लिख सकते हैं टू प्लस हाफ, यही बना टू एंड हाफ जो ऊपर जो मिक्स फ्रैक्शन में आपको दिख रहा है। या डेसिमल में लिखेंगे तो टू पॉइंट फाइव आ जाएगा, तो टू पॉइंट फाइव या ए एंड तो इसको जो वो टू एंड हाफ बोला जाता है, ठीक है। टू एंड हाफ का मतलब है दो और आधा इसमें और। तो अगर आप जो वो चार बच्चों को जो वो two point five two point five rupees देंगे तो जो वो आप उसको पूरे चार इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे और सबको जो वो एक बराबर हिस्सा जो वो दे सकेंगे। ये जो इसका डिवाइड करने का मतलब है। डिवीज़न जो वो एक हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट है बेसिक मैथमेटिक्स का, जिसमें आपको मल्टीप्लाई पता होना चाहिए। हाँ, पहले आपको टेबल पता होना चाहिए, अगर आपको टेबल नहीं आते हैं देखिए, लेकिन आप टेबल आने ही चाहिए आपको कम से कम ट्वेंटी तक, चाहे आप फोर्थ क्लास में है, चाहे आप फिफ्थ में है या फिफ्थ से आगे कहीं पे भी है, आपको कम से कम ट्वेंटी तक तो वो टेबल लर्न करते जाना है। अगर फोर्थ क्लास में नहीं हुए तो फिफ्थ क्लास में कम से कम ट्वेंटी तक कर लो। अगर आप सिक्स क्लास में है तो भी अगर आपको ट्वेंटी तक लर्न नहीं है तो आप ट्वेंटी तक अभी कर लो, क्योंकि आगे जो वो लर्न करना जो वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। जैसे आप बड़े बड़े होते जाते हैं तो आप सोचते हैं कि टेबल लर्न नहीं करने हैं, हमें जो वो मल्टीप्लाई करके कर लेना है। जैसे ट्वेंटी वन का टेबल नहीं पता तो ट्वेंटी वन को टू से मल्टीप्लाई करो फोर्टी टू आ जाएगा, ये तो ठीक है। लेकिन जब आपको टेबल लर्न होंगे तो मुझे लगता है कि आप जो वो उस मल्टीप्लाई से फास्ट जो वो कैलकुलेशन कर सकते हो। हाँ, कुछ एक नंबर ऐसे होते हैं जो आपको मल्टीप्लाई, जैसे मान लो थर्टी इतना बड़ा नंबर है फोर थ्री थ्री, तो थ्री डिजिट का नंबर है, इसका टेबल किसको पता होगा? नहीं पता किसी को भी, तो आप इसको मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा, वो अलग बात है। लेकिन जब छोटे नंबर होंगे तो आपको जो वो जल्दी जल्दी से उसको करना है। तो चलिए सबसे पहले एक डिजिट वाला divisor लेते हैं। सबसे पहले तो जिससे डिवाइड करते हैं वो जो वो हमारा divisor होता है, और जिसको डिवाइड करते हैं वो हमारा कैपिटल डी लिख दो इसको सिंबल में, Dividend होता है। और जो हमारा आंसर रिजल्ट निकलता है उसको हम quotient बोलते हैं। और ये हमने लाइव क्लास में बहुत अच्छे से सीखा था कि इसकी वोकेबलरी की डिवीजन में क्या होती है, मल्टीप्लिकेशन में क्या होती है, सम में क्या होती है, सब्ट्रैक्शन में क्या होती है, वो हमने बहुत अच्छे से देखा था। देखिए जब आप फोर जीरो एट को थ्री से डिवाइड करेंगे तो आप कुछ इस तरह से ए होता है डिवाइड का सिंबल, ठीक है, अच्छा सॉरी ए नहीं, ये तो एक अंडर रूट भी होता है जो वर्गमूल हिंदी में बोलते हैं इसको, या स्क्वायर रूट बोल देते हैं, लेकिन डिवाइड का सिंबल ना ए वाला है, इसको हम ऐसे लिखते हैं, इस कर्व को ध्यान से देखिए ऐसे, ठीक है। तो इस साइड भी आप लगा सकते हैं, ऐसा कुछ है नहीं। divisor को आप इसी साइड लिखेंगे जो छोटा नंबर है। अब आपको ना थ्री का टेबल पढ़ना स्टार्ट करना है, कहाँ तक पढ़ना है वो डिपेंड करता है इस नंबर पे। तो फर्स्ट नंबर ले लीजिए फोर है, अगर फोर इससे बड़ा है तो ही टेबल पढ़िए, नहीं तो इसके साथ जो अगले वाला नंबर है उसको भी साथ में चिपका दीजिए और फिर वहाँ तक टेबल पढ़िए। तो थ्री वन जा थ्री, देखिए थ्री टू जा तो सिक्स हो जाएगा, जो फोर से बड़ा हो जाएगा, तो माइनस किया तो वन आ जाएगा। अब वन तो छोटा है तो इसलिए अगले वाला नंबर नीचे उतारिए और इसके साथ चिपक करें जो वो ये बन गया टेन। टेन फिर से जो वो थ्री का टेबल पढ़िए और थ्री से बड़ा है टेन, तो थ्री थ्री जा नाइन होता है, बाकी थ्री फोर जा तो ट्वेल्व हो जाएगा जो बड़ा हो जाएगा। हमें छोटा चाहिए या उससे बराबर चाहिए, तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री आप यहाँ पे लिखिए क्योंकि ये रिजल्ट आता जा रहा है। जैसे हमने नाइन माइनस किया तो यहाँ पे फिर से एट आ गया, वन आ गया, और एट जो वो नीचे उतारिए, फिर थ्री सिक्स जा जो एट होता है सिक्स ऊपर लिख लो और एट एटीन फिर नीचे लिख दो और माइनस किया तो इसको जीरो आ गया। जीरो आया तो मैंने आपको बता दिया ए जो रिमाइंडर है हमारा, अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो उसको बोलते हैं एग्जैक्टली डिविजिबल हो गया। तो आप जो वो इसके क्वेश्चन और रिमाइंडर्स वो यहाँ पे लिखे हुए हैं, तो कुछ इस तरह से Q U O T I E N T spelling ठीक है, R E M A I N D E R. तो शॉर्टकट में आप क्यू और आर भी लिख सकते हैं, लेकिन एक बार जो वो स्पेलिंग को लर्न करने के बाद ही जो आप ऐसे शॉर्टकट में लिख सकते हैं। क्वेश्चन वन थर्टी सिक्स जो हमारा आंसर है, रिमाइंडर जो इसमें जीरो है, ठीक है। ये हमारा एक क्वेश्चन हुआ।
नेक्स्ट देखते हैं, एक और क्वेश्चन है जो हमारा थ्री डिजिट वाला नंबर है, three digit three five one. अब देखिए इसमें भी कई सारे ऐसे ट्रिक होते हैं जो आप लगा सकते हैं। आपको टेबल पढ़ना या मल्टीप्लाई करना पहले एक से, फिर दो से, फिर तीन से, फिर कहाँ जैसे वो नंबर इसके बराबर आ रहा है, उसकी, उसमें जब आपको थोड़ा सा माइंड यूज़ करना है। देखिए कैसे, अब आपके पास फाइव डिजिट वाला जो वो यहाँ पे डिवाइडेंट है और three five one three digit वाला divisor है, तो आपने लिख लिया इसको। अब आप बोलेंगे फाइव तो छोटा है इससे, फिर फिफ्टी सेवन भी इससे छोटा है, अब फाइव सेवन जीरो ले लिया, ए बड़ा हो गया, तो यहाँ तक टेबल पढ़ना है सबसे पहला। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि थ्री फाइव वन का मतलब है थ्री, थ्री फाइव वन को ना मैं थोड़ी देर के लिए six hundred, sorry three hundred मान लेता हूँ, मतलब कि मैंने राउंड ऑफ किया इसको हंड्रेड में। अब क्योंकि राउंड ऑफ हंड्रेड में किया तो थ्री हंड्रेड का टेबल तो आपको पता है, थ्री हंड्रेड का क्यों आपको पता है, क्योंकि आपको थ्री का पता है, तो थ्री टू जा सिक्स, तो थ्री हंड्रेड टू जा सिक्स हंड्रेड, ठीक है। अब अगर थ्री हंड्रेड टू जा ही सिक्स हंड्रेड हो गया तो ये तो इसका मतलब है कि ये थ्री हंड्रेड फिफ्टी वन टू जा इससे काफ़ी बड़ा होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप एक से ही करिए पहले, तो एक ऊपर लिख लिया और थ्री फाइव वन नीचे लिख लिया, फिर माइनस किया तो ये आ जाएगा सिक्स ऊपर से नीचे आ गया, फिर आप टेबल फिर से पढ़ना स्टार्ट कीजिए। अब ना थ्री का टेबल ही पढ़िए और यहाँ तक ट्वेंटी वन तक जाइए, थ्री सेवन जो होता है, देखिए थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे सीधे सेवन जो, सॉरी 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 या ये वाला नहीं, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन होता है। आप एक बार मल्टीप्लाई करके चेक कर लो, क्योंकि थ्री फिफ्टी वन है आगे, जब थ्री फिफ्टी वन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे ना तो इससे बड़ा नंबर हो जाएगा ये। तो सेवन से ना करके फिर सेवन से आपने एक बार चेक किया कि इससे बड़ा हो गया, फिर आप सिक्स से करिए, फिर सिक्स से जैसे करेंगे तो सिक्स लिखना पड़ेगा आपको, क्योंकि वही आपका quotient में लिखना है, ठीक है। तो इसको माइनस किया, फिर नाइन जीरो टू आ गया। तो ऐसे करते करते जब आप जब तक ऊपर हमारे नंबर हैं उसको नीचे उतारते जाए, जब जैसे ख़त्म हो गए, रिमाइंडर जैसे ही आ गया, वो जब अगर divisor से छोटा है तो वो हमारा रिमाइंडर है, ठीक है। आप लिखिए कि रिमाइंडर क्या आया, quotient क्या आया, ठीक है। या आप ऐसे लगा सकते हैं जैसे एरो लगाया, यहाँ पे क्यू लिख दिया, या नीचे भी आप देख सकते हैं एरो लगाया और रिमाइंडर लिख लिया, देखिए कुछ इस तरह से। तो ये हमारे दो क्वेश्चन थे, बाकी जो दो क्वेश्चन और है वो जो आपको आप व्हाट्सएप पर सेंड कर दिए जाएंगे, उसकी आपने प्रैक्टिस करनी है। Okay, thank you and have a great day.